सर्वविदित है कि फर्रुखाबाद चारों ओर से शाहजहांपुर, कन्नौज, मैनपुरी, एटा, कासगंज व बदायूं से जुड़ा क्षेत्र है। आज का शमसाबाद कल का खोरगढ़ था। आज का बदायूं खोरगढ़ का ही हिस्सा हुआ करता था। बदायूं एक बड़ा बाजार, ऐतिहासिक रूप से प्रसिद्ध और धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण शहर है। इसे रोहिलखंड का दिल कहा गया है। नवाब मोहम्मद खान बंगश काल में शमसाबाद व बदायूं अवध प्रांत के अंतर्गत थे। गंगा किनारे बसे बदायूं में इतिहास दबा पड़ा है। ये सूफी संतों की नगरी है। जो बचा है उसे जानने की कोशिश करते।
विभिन्न ऐतिहासिक स्रोतों से हमें ये ज्ञात होता है कि बदायूं का संबंध पौराणिक काल से भी रहा है, बौद्ध काल से भी रहा है, राजपूत काल से भी रहा है और मुगल और सल्तनत काल से भी रहा है।
प्रोफेसर गोटी जॉन के अनुसार लखनऊ संग्रहालय में पत्थर की लिपियों पर आधारित एक प्राचीन शिलालेख में इस शहर का नाम बेडामूत था। लिपि के अनुसार शहर के पास एक गांव था भदौनलाख। इतिहासकार रोज खान लोधी के अनुसार अशोक the great ने एक बुद्ध विहार और किले का निर्माण कराया था। इसका नाम बुधमऊ रखा। जॉर्ज स्मिथ के अनुसार बदायूं का नाम अहीर राजकुमार बुद्ध के नाम पर रखा गया। इसकी स्थापना 905 ई में हुई। गजनवी सुल्तान के पुत्र महमूद ने 1085 में कन्नौज के राष्ट्रकूट राजाओं पर विजय प्राप्त की थी। 1196 में इसे कुतुब उद्दीन ऐबक द्वारा कब्जा कर लिया गया। ये शहर सुल्तान इल्तुतमिश शासन के दौरान 1210 ईस्वी से 1214 ईस्वी तक 4 साल के लिए दिल्ली सल्तनत की राजधानी भी रहा है। इसी दौरान खोरगढ़ का नाम शमसुद्दीन के नाम पर शमसाबाद रखा गया। 1571 में शहर को जला दिया गया था। लगभग 100 साल बाद शाहजहां के अधीन शासन की सीट सहसपुर बिलारी को स्थानांतरित कर दी गई थी। 1223 ई दिल्ली से पहले मुस्लिम शासक इल्तुतमिश ने यहाँ एक विशाल जामा मस्जिद का निर्माण कराया। ये दिल्ली की जामा मस्जिद के बाद देश की तीसरी सबसे पुरानी और दूसरी सबसे बड़ी मस्जिद है। ये है प्यार का मकबरा, जिसे रोजा इखलास खान के नाम से जाना जाता है। नवाब इखलास खान की विधवा ने अपने पति इखलास खान की याद में रोजा बनवाया था। यह अलग बात है कि इस मकबरे को ताजमहल जैसी प्रसिद्धि नहीं मिली। बदायूं शहर के पास शेखुपुर में 17वीं सदी का एक मकबरा है, जिसमें मुगल बादशाह शाहजहां की प्रमुख पत्नी मुमताज महल की बहन परवर खानम की कब्र है। ये बहनें महारानी नूरजहां की भतीजी थीं। मोहतशिम सूफी संत सलीम चिश्ती के पोते थे। प्रसिद्ध सूफी संत हजरत nizamuddin auliya का जन्म 1238 ईस्वी में बदायूं में हुआ था। शहर में 13वीं सदी के सूफी संतों की मजारें हैं। ये है छोटे बड़े सरकार की मजारें। उल्लेखनीय है कि बदायूं शायर शकील बदाऊनी और शेख nizamuddin auliya की जन्मस्थली है।
साथ ही ये दिल्ली लखनऊ व्यापार मार्ग का एक प्रमुख केंद्र था। अवध के नवाब द्वारा 1801 में बदायूं और उसके जिले को ब्रिटिश सरकार को सौंप दिया गया था। गई 1911 में बदायूं संयुक्त प्रांत के रोहिलखंड डिवीजन में ब्रिटिश भारत का एक शहर और जिला था।